Good morning everyone, I welcome to all of you to Prepp IAS। दोस्तों आज है October 4, 2021, मंडे का दिन है और हम लोग करने वाले हैं the Hindu Newspaper की एनालिसिस। मेरा नाम है Sitendar चौधरी और रोज की तरह आपके लिए कुछ सिलेक्टेड टॉपिक्स मैं यहाँ पे लेके आया हूँ। एक बार न्यूज़पेपर में आगे बढ़ने से पहले ब्रीफली देख लेते हैं आज हम लोग कौन-कौन से टॉपिक करने वाले हैं। पहला टॉपिक जो हम लोग करने वाले हैं that is going to be from the front page, वो रहेगा game, gaming disorder increases during pandemic. Pandemic के समय में बच्चे इतना ज़्यादा गेम खेलने लगे हैं कि उनकी मेंटल हेल्थ के ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट पड़ गया है। इसके बारे में आपसे हम लोग बात करेंगे। अगला रहेगा reimagining food system with the lesson from India. ये वैसे देखिए एसे के लिए कोई सेपरेट सिलेबस नहीं होता है, आपका जो पूरा जीएस होता है वही आप एसे के अंदर इंक्लूड करते हो। लेकिन मुझे आज ऐसा लगा कि जो आज का editorial है ये आपका जीएस के बजाय एसे में इसका कंटेंट आपका ज़्यादा काम आएगा। तो क्योंकि आपकी एसे की आजकल क्लासेस चल भी रही हैं तो वहाँ पर भी आप कहीं ना कहीं इसका यूज़ कर सकते हो। ठीक है, बहुत शानदार आर्टिकल है। अगर आपको वैसे जीएस के पर्सपेक्टिव से पढ़ना है तो आप इसको एग्रीकल्चर वाले सेक्टर से कर सकते हो। अगला रहेगा the peace at the heart of education. ये भी आज एक एसे का टॉपिक है, बहुत शानदार टॉपिक है, लेकिन अगर आपको करना है तो आप इसको एजुकेशन वाले सेक्टर से भी इसको आप कहीं ना कहीं जीएस पेपर 3 से जोड़ के देख सकते हो, राइट। लेकिन इसका जो ज़्यादातर कंटेंट है वो आपका एसे में बहुत बढ़िया काम आने वाला है। अगला रहेगा that is going to be about the NIA searches premises of the cross LoC trade. देखिए कोई न्यूज़ अपने आप में इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इस न्यूज़ के बहाने से मैं आपको थोड़ा सा आज NIA के बारे में बताऊंगा, क्योंकि जीएस पेपर 3 में हम लोगों को अपनी इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज के बारे में पता होना चाहिए, जैसे सीबीआई है, रो है, NIA है या और भी बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस है ना, उनके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो आपको थोड़ा सा NIA के बारे में बता दूंगा इसके बहाने। चलिए अगली न्यूज़ आने वाली है first ever retreat ceremony at Suchetgarh. देखिए न्यूज में है इसीलिए Prelims में कई बार आपसे पूछ लेता है कि this place was in news recently, it is related to what. इस तरह के क्वेश्चन को कई बार एग्जाम में पिछले 2-3 साल में पूछ रहा है। तो हल्का सा न्यूज होता है लेकिन आपकी आंखों के आगे से निकल जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट होता नहीं है, लेकिन Prelims से वहां से क्वेश्चन आ जाता है। इसलिए Suchetgarh के बारे में थोड़ा सा हम लोग जानेंगे ये है क्या। तो जीएस पेपर 2 से इसको हम लोग कवर कर सकते हैं, जीएस पेपर 1 से ज्योग्राफी वाले पोर्शन से भी कवर कर सकते हैं, ठीक है। और जीएस पेपर 2 में हम लोग आईआर वाले पोर्शन से India and its neighbours वहां से इसको कर सकते हैं, क्योंकि India और पाकिस्तान यहाँ पे इन्वॉल्व हैं। अगला रहने वाला है the Pandora papers expose top world leaders. Pandora paper का मतलब ये है कि एक टैक्स हेवन जो होती हैं कंट्रीज, वहाँ के कुछ पेपर लीक हुए हैं। उन पेपर जब लीक हुए हैं उनमें बहुत सारी वर्ल्ड के सेलिब्रिटीज और लीडर्स का नाम आया है। India में भी बहुत सारे लोगों का नाम यहाँ पे आया है। तो इसको हम लोग जीएस पेपर 2 और जीएस पेपर 3 के पर्सपेक्टिव से कवर कर सकते हैं। And apart from that we have some additional topics as well, जिसको भी हम थोड़ा सा आपको बता दूंगा, आप देख लीजिएगा उसको, ठीक है। चलिए ये न्यूज़ आ, मैंने ऊपर इंक्लूड नहीं किया क्योंकि बहुत ज़्यादा न्यूज़ नहीं है, लेकिन न्यूज़ इतनी आ, मतलब इतनी एक अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ है कि आपको बताए बिना मेरे से रहा नहीं जाएगा, इसलिए मैंने इसको आपके यहाँ पे इंक्लूड कर दिया है। फार्म प्रोटेस्ट जो चल रहे हैं, फार्म बिल जो इंट्रोड्यूस हो गए हैं, इसका नेगेटिव इम्पैक्ट, पॉजिटिव इम्पैक्ट, इसके एनालिसिस, गवर्नमेंट का पर्सपेक्टिव, फार्मर्स का पर्सपेक्टिव, एमएसपी क्या होता है, एपीएमसी क्या होता है, मंडी सिस्टम कैसे काम करता है, इन सब के बारे में हम लोग पास्ट के एडिटोरियल्स में चर्चाएं कर चुके हैं। तो उस टॉपिक में बेसिकली नहीं जाऊंगा, सिर्फ एक आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ क्योंकि एक बड़ी अनफॉर्चुनेट सा इंसिडेंट हुआ है कि यूपी में चार किसान मर गए हैं, आ, उनके ऊपर गाड़ी वगैरह वो चढ़ गई उनके ऊपर, वो गलती से चढ़ी, डेलिबरेटली चढ़ी वो तो नहीं पता, लेकिन बहुत अनफॉर्चुनेट यार इंसिडेंट हुआ है। इस तरह का इंसिडेंट नहीं होना चाहिए। फार्मर्स पीसफुली प्रोटेस्ट कर रहे हैं, देखिए आपका सबका अपना पर्सपेक्टिव हो सकता है इस मामले में, है ना, वो एक अलग बात है। प्रोटेस्ट वो कर रहे हैं, उनके ऊपर इस तरह का नहीं होना चाहिए था। कुछ किसान मारे गए, उसके बाद वहाँ पे वायलेंस हुआ है, तो स्थिति जो है थोड़ी सी फ्रजाइल सिचुएशन है। अब यहाँ पे क्या हो सकता है आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, जीएस पेपर फोर में एक कोई केस स्टडी यहाँ से आपको आ सकती है, तो इस न्यूज़ को आप देखते रहिए, इसको कवर करते रहिए, क्योंकि कई बार वो एग्जाम में आपसे ना इसी तरह की केस स्टडी पूछता है कि जैसे आप किसी पर्टिकुलर एरिया में डीएसपी हो या एसपी हो, उस एरिया के डीएम हो, और वहां पे अगर इस तरह के प्रोटेस्ट हो रहे हों और इस तरह का इंसिडेंट हो गया हो, तो आप उसको किस तरह से टैकल करोगे, तो वो आपसे कोर्स ऑफ एक्शन पूछ सकता है एग्जाम में, best course of action and what are the options available to you. तो सिंपल सा क्वेश्चन बन सकता है, imagine you are an SP of a particular area where this incident happened, unfortunately the farmers were protesting and because of unfortunate incident few farmers died, and as a result of that farmers are very very angry and they are like trying to resort to the violence. In that situation what are the options that you have and what are the course of action that you are going to take, and they are also going to ask you the dilemma, है ना, एथिकल डायलेमा यहाँ पे कौन कौन सा है, तो इस तरह के क्वेश्चन वो आपसे एग्जाम में पूछता है। तो जीएस पेपर थ्रू का केस स्टडी आपका यहाँ से बन जाएगा, तो इसको थोड़ा सा आप देखते रहिए और उन पॉइंट्स को भी आप नोट डाउन यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। तो जीएस पेपर थ्रू फोर हम लोग काफ़ी कम कवर करते हैं, इस तरह की चीज़ों के हम लोग उसमें डेफिनेटली कवर कर सकते हैं जीएस पेपर फोर से। और जो ये फार्म बिल है ये तो आपको पहले से पता ही है कि कौन कौन से फार्म बिल यहाँ पे हम लोग इंट्रोड्यूस कर चुके हैं, ठीक है। चलिए जीएस पेपर फोर का एक टॉपिक अपना हो गया है। आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो कि अगर आप इस तरह की चीज़ें होती है तो आप कौन सा कोर्स ऑफ एक्शन ले सकते हो, कौन कौन से ऑप्शन आपके पास अवेलेबल हो सकते हैं। आप अपनी थॉट प्रोसेस के अकॉर्डिंग वो भी बताइए और इंसिडेंट को भी कवर करते रहिए आने वाले दिनों में कैसे वहाँ पे कोर्स ऑफ एक्शन लिया जाएगा, ठीक है। तो कमेंट सेक्शन में वेट करूँगा आपके कमेंट्स का, मैं पढ़ता हूँ आप सभी के कमेंट्स। कुछ बच्चे बहुत प्रोएक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं आंसर वगैरह में, बहुत अच्छी बात है। और अगर जो हम आप मैं आपको क्वेश्चंस देता हूँ एडिटोरियल वगैरह से, आप उसको भी हमारे टेलीग्राम चैनल पे prepp IAS के नाम से जो चैनल है वहाँ पे जो ग्रुप है वहाँ पे जाके अपने आंसर को सबमिट कर सकते हो और एक पीयर इवैल्यूएशन कर सकते हो आप एक दूसरे के आंसर्स का, है ना। ये बड़ी अच्छी प्रैक्टिस रहेगी। चलिए अगली न्यूज़ आने वाली वो है Pandora papers expose top world leaders. ये है क्या पेंडोरा पेपर? देखिए कुछ पेपर्स हैं। पेंडोरा का मतलब होता है कि पेंडोरा बॉक्स, जिसमें वो आप मेले वगैरह में जाते हैं ना, उसमें एक पेंडोरा बॉक्स टाइप का होता है, जब उसमें देखते हो बहुत सारी पिक्चर्स वगैरह उसके अंदर आती हैं, वो पेंडोरा दर्शन करवाते हैं आपको, इस तरह का होता है। तो टैक्स हेवन की यहाँ पे बात हो रही है। टैक्स हेवन लोग किस लिए यूज करते हैं? टैक्स को चुराने के लिए यूज करते हैं, मनी लॉन्ड्रिंग के लिए यूज करते हैं, है ना, इलीगल एक्टिविटीज के लिए करते हैं। उसके लिए क्या जाता है, टैक्स हेवन्स का यूज किया जाता है। क्योंकि टैक्स हेवन जो कंट्री होती है वहां पे टैक्स ऑलमोस्ट मिनिमम होता है, जीरो होता है, इसलिए बहुत सारे लोग क्या करते हैं, वो फर्जी कंपनियां बना के वहां पे इन्वेस्ट कर देते हैं, है ना, टैक्स हेवन। जैसे कि एग्जाम्पल छोटा सा आपको देता हूँ, जैसे मॉरिशस है, मॉरिशस एक वर्ल्ड नोन टैक्स हेवन है। तो जैसे मान लो टाटा कंपनी है वो India में है, और वो क्या करते हैं टाटा वाले एक अपना ऑफिस यहाँ पे खोल लेते हैं मॉरिशस में। तो और वो ये दिखाते हैं कि पेपर्स पे कि मॉरिशस वाली कंपनी जो है वो मेन कंपनी है, जो India में काम कर रही है वो सब्सिडरी कंपनी है। अब उसको टैक्स कहाँ पे देना पड़ेगा, जहाँ पे वो मेन कंपनी है, और मॉरिशस में टैक्स ऑलमोस्ट जीरो है, इसलिए इस तरह से टाटा अपने टैक्स को बचा सकती है। और इन कंट्री के साथ India के जो है वो टैक्सेशन ट्रीटीज वगैरह भी होती है, तो ये लूप होल होते हैं जो कानून में, उसका फायदा उठाती हैं। और ये कंपनियां क्या करती हैं, लेयर्स लेयर्स बना बना के इन्वेस्टमेंट करती हैं। एक कंपनी की इन्वेस्टमेंट दूसरी में, तीसरी में, चौथी में, पांचवी में, इतनी सारी लेयर बना देती है ना, आपको पता ही नहीं चलेगा कि एक्चुअल में उस कंपनी का डायरेक्टर कौन है, उसका मालिक कौन है, पैसा कहां से आ रहा है। इतना सोफिस्टिकेटेड तरीके से काम होता है टैक्स हेवन का। टैक्स हेवन की कोई एज सच एक डेफिनेशन नहीं होती है, लेकिन ओईसीडी ने कहा है कि कुछ चार क्राइटेरियाज हैं, अगर ये चारों सेटिस्फाई होते हैं तो आप उसको टैक्स हेवन कह सकते हो। जैसे नो और ओनली नॉमिनल टैक्सेस वहां पे होते हैं, जैसे कैपिटल गेन टैक्स या income tax, corporate tax nominal होते हैं, जीरो के बराबर होते हैं, तो डेफिनेटली उन कंट्रीज को तो बेनिफिट होता है जो वहां पे जाती हैं। Lack of effective exchange information, भैया बहुत सीक्रेसी होती है, बताते नहीं है। अगर India के साथ मान लो India मॉरिशस से अगर मांगता है रिकॉर्ड, क्या बताइए कि मेरे मेरे कंट्री की कौन कौन सी लोगों की कंपनी वहां पे है, तो आपको बताते नहीं है, है ना। तो इन्फॉर्मेशन वो एक्सचेंज नहीं करते हैं आपके साथ, जिसकी वजह से वो एक बना रहता है यहाँ पे माहौल। लैक ऑफ ट्रांसपेरेंसी है डेफिनेटली, वो टैक्स कलेक्शन कितना हुआ नहीं हुआ, ये सारी चीज़ें वो ट्रांसपेरेंट बिल्कुल भी नहीं होती। जैसे स्विट्जरलैंड का जो बैंकिंग सिस्टम है, है ना, स्विस बैंक के नाम से जो पॉपुलर है, बहुत बहुत पुराने समय से चलता आ रहा है, तो लोग अपनी बैक ब्लैक मनी वगैरह को वहाँ पे छुपाते हैं। दूसरी कंट्री लाख रिक्वेस्ट कर लें वो आपको बताते ही नहीं है, है ना। लोकल प्रेजेंस नॉट रिक्वायर्ड। और इसमें सबसे मजे की बात यह है कि उन कंट्रीज में कंपनी खोलने के लिए आपको वहाँ पे कंपनी एस्टेब्लिश करने की जरूरत नहीं है। रिसेंटली एक रिपोर्ट आई थी कि मॉरिशस में एक, एक छोटी सी बिल्डिंग थी, उस छोटी सी बिल्डिंग में लगभग बीस हजार कंपनियां रजिस्टर्ड थी। <laughs> मतलब आपको वहाँ पे फिजिकली प्रेजेंस होने की भी जरूरत नहीं है, बस आप वहाँ पे क्या करना है, वहाँ पे जाके एक ऑफिस को रेंट पे लेना है और उस रेंट के सामने अपने नेम प्लेट लगा देना है और बस उससे आपका काम हो जाता है। तो ये टैक्स हेवन होता है। जैसे कुछ एग्जांपल, जैसे Bermuda, British Virgin Islands, Cayman Island, Cook Island, Hong Kong, Mauritius, है ना, Liechtenstein, Panama and Switzerland, all that. कुछ साल पहले भी पनामा पेपर्स की लीकेज हुई थी जिसमें बहुत सारे इंडियन लोगों का नाम आया था, अमिताभ बच्चन का नाम भी इसमें आया था, ऐश्वर्या राय का नाम आया था और भी बहुत सारे, अ, अ, लोगों का यहाँ पे नाम आया था पनामा पेपर्स में। वो भी सिचुएशन हुई। इस बार जो पेन-, पेंडोरा पेपर जो ये लीक हुए हैं इसमें भी बहुत सारे लोगों का नाम आया है। अ, इंडियन एक्सप्रेस अगर आप नहीं पढ़ते हो तो अलग बात है, लेकिन इंडियन, इंडियन एक्सप्रेस में बहुत सारे नाम दिए हुए हैं इंडियंस के। सचिन तेंदुलकर का इसमें नाम आया कि एक अपने आप में बड़ी एक, अ, मुझे तो बहुत बु-, अ, बुरा लगा ये न्यूज़ पढ़ के। सचिन तेंदुलकर, इनके फादर इन लॉ, इनकी वाइफ, इनका भी इसमें नाम आया है। लगभग एक मिलियन डॉलर के लगभग उन्होंने वहाँ पे इन फर्जी कंपनियों के अंदर इन्वेस्ट कर रखा है और उन कंपनी के डायरेक्टर्स भी हैं। और भी कई सारे लोगों का नाम आया है, अनिल अंबानी का नाम आया है, अ, मर्चेंट का नाम आया है, कई सारे लोगों का नाम आया। तो एक, अ, मतलब देखिए यार, वैसे तो लोग करते ही हैं दो नंबर का धंधा, लेकिन, अ, भारत रत्न सचिन तेंदुलकर और पहले अमिताभ बच्चन का नाम आया था, तो ये अच्छा नहीं लगता है, है ना। हालांकि इसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं होगी क्योंकि वो एक अलग मैटर रहेगा, अ, लेकिन स्टिल नाम आना ये अपने आप में थोड़ा सा एक अच्छी बात नहीं है। खैर, अगली जो न्यूज़ आती है वो आती है कहाँ से, Suchetgarh से आती है। कोई खास बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है, लेकिन एग्जाम में वो आपसे पूछ सकता है कि Suchetgarh न्यूज़ में था, किस लिए था। देखिए ये एक लोकेशन अगर आपको मैं दिखाऊं तो देखो ये जो है आपका, ये है India का बॉर्डर है, ठीक है, ये India का बॉर्डर है, इधर ये पाकिस्तान आ जाता है। तो सियालकोट जो है पाकिस्तान का सिटी है और ये बिल्कुल बॉर्डर के ऊपर जो Suchetgarh है ना वो इंडियन सिटी है, छोटा सा गांव है बेसिकली, सिटी विटी कुछ नहीं है। तो Suchetgarh और, अ, सियालकोट के बीच में ये कॉरिडोर है, मतलब एक सड़क है जिनको आपस में कनेक्ट करती है। इसी तरह की ये कनेक्ट जो है वो अमृतसर, देखो आप यहाँ पे देख सकते हो ये अमृतसर है, ये लाहौर है, अमृतसर और लाहौर को भी जोड़ती है, है ना। और यहाँ पे कौन सी जगह है जिसे कहते हैं वाघा बॉर्डर कहते हैं, अटारी, इंडियन की साइड में अटारी है, पाकिस्तान साइड में वा-, वाघा है। तो यहाँ पे रिट्रीट होती है, है ना। देखिए इस तरह से सेरेमनी होती है, हर रोज इवनिंग के समय सेरेमनी होती है, दोनों तरफ के सैनिक हैं वो आपस में सेरेमनी करते हैं। बहुत सारे लाखों टूरिस्ट यहाँ पे आते हैं और रेवेन्यू होता है, टूरिज्म इंक्रीज होता है और एक देशभक्ति की फीलिंग भी आती है। मैं वहाँ पे एक बार गया हुआ हूँ, बहुत शानदार फीलिंग आती है, हाईली रिकमेंडेड है। कभी भी आप पंजाब की तरफ जाओ, अमृतसर की तरफ जाओ तो डेफिनेटली आपको वाघा बॉर्डर पे जाना चाहिए। एकदम ज़बरदस्त वाली, एकदम पैट्रियटिज्म वाली आपको फीलिंग आएगी। अब इसी तरह की रिट्रीट जो है वो जे एंड के के अंदर भी सरकार ने शुरू कर दिया है। कहाँ पे? ये Suchetgarh के बीच में और सियालकोट के बीच में। तो जो चीज़ अटारी है, देखिए मुझे नहीं लगता कि इतना ज़्यादा ग्रैंड होगा जितना वाघा बॉर्डर पे होता है, लेकिन कहीं ना कहीं टूरिज्म के ऑप्शंस तो खुलेंगे, क्योंकि जे एंड के में स्पेशली इस एरिया के आसपास के लोग बहुत समय से डिमांड कर रहे थे कि अटारी बॉर्डर के टाइप का कुछ यहाँ पे भी किया जाए, टूरिज्म को इंप्रूवमेंट होगा और पेट्रियोटिज्म एंड ऑल दैट, है ना, लोगों की जो इकोनॉमिक सिचुएशन है वो थोड़ी सी इंप्रूव होगी। तो इसीलिए सरकार ने अभी Suchetgarh में इसको शुरू किया है, हर किसी ने इसका स्वागत किया है। वहाँ पे जो पोस्ट है उसको ऑक्ट्रॉय पोस्ट कहा जाता है, मतलब वहाँ पे जो चौकी है, चौकी को उसको ऑक्ट्रॉय पोस्ट कहा जाता है on the international border in Jammu Suchetgarh. याद रहेगा कहाँ पे है, जम्मू में है। कौन कौन सी सिटीज को जोड़ता है, सियालकोट को और आपके Suchetgarh को जोड़ता है। थोड़ा सा वाघा बॉर्डर के बारे में भी देख लेना, है ना, एक बस इतना ही बताना था, ज्योग्राफी के पर्सपेक्टिव से आप इसको देख सकते हो। और क्योंकि आजकल India पाकिस्तान के रिलेशनशिप ठीक ठाक मोड पे चल रहे हैं, क्योंकि फरवरी के महीने में सीज फायर हुआ था, अभी तक वो सीज फायर को मेंटेन किया गया है। बहुत सालों के बाद ऐसा हुआ है कि इतने लंबे समय तक India पाकिस्तान के बीच में सीज फायर को वायलेशन नहीं किया गया है। कुछ लोग कहते हैं कि पाकिस्तान की आर्मी के पास हथियार नहीं है इसलिए वो सीज फायर वायलेशन नहीं कर रहे हैं। एनीवेज, रीजन चाहे जो भी हो, कम से कम पीस है। आ, ये, ये, ये इन्फिल्ट्रेशन होती रहती है, वो एक अलग मैटर है, लेकिन वहाँ की आर्मी ने सीज फायर वायलेशन नहीं किया है। चलिए अगली जो न्यूज़ है, ये कोई ऐसा सच न्यूज़ नहीं है, ये सिर्फ मैं आपका ओपिनियन जानना चाहता हूँ, इसलिए मैंने इसको यहाँ पे इंक्लूड किया है। क्योंकि बीइंग यंग है ना, आपकी यंग भी हो और आप गेम भी खेलते हो, टेक्नोलॉजी सेवी भी हो, तो आपसे मैं ओपिनियन जानना चाहता हूँ, कमेंट सेक्शन में बताना मुझे। आप मुझे ये बताओ कि आजकल के जो बच्चे हैं, स्पेशली जो टीनेजर्स हैं, यंग लोग हैं, वो इतना ज़्यादा गेम खेलते हैं, है ना। अभी तो पबजी नहीं है, लेकिन उसके अलावा और बहुत सारे गेम हैं। पेंडेमिक के समय में, कोविड समय में हर किसी ने बहुत ज़्यादा लूडो खेला होगा, है ना। लूडो तो खैर लोगों ने भी खेलना छोड़ दिया, लेकिन दूसरे जो गेम हैं Free Fire and all that, बहुत ज़्यादा खेलते हैं। कितने बार इंसिडेंट सुने जाते हैं कि किसी बच्चे ने अपने फादर के कार्ड से लाखों रुपए की पेमेंट कर दिया। किसी ने एक, एक पंजाब में ही केस आया था कि उसके दादाजी बेचारे रिटायर हुए थे और अपने दादाजी के रिटायरमेंट के सारा पैसा उन्होंने गेम में लुटा दिया। कितने सारे केस आते हैं। सिर्फ और ये बात नहीं है, बात है मेंटल हेल्थ की बात है। तो यहाँ पे एक स्टूडेंट, एक बच्चा है, कोई पंद्रह साल का बच्चा है बेंगलुरु में, आ, उसको इंसोमनिया हो गया, वो सोशल कॉन्ट्रैक्ट से ख़त्म कर दिया, अकेडमी में फेल होने लगा, तो उसके पेरेंट्स उसको लेके गए। कहाँ पे लेके गए? उसको लेके गए mental health and the neuro science, ठीक है, यहाँ पे लेके गए। ये जो है बेंगलुरु के अंदर है और ये India का फोर्थ बेस्ट मेडिकल इंस्टीट्यूशन भी है। ये भी आपको मैं बता दूं, जो ये एन आई एम एच एस इसको बोलते हैं, ये मेरे ख्याल से 1847 में इसको बनाया गया था। उस समय ये it was just a mental asylum, पागल खाने के रूप में था, लेकिन बाद में 1925 में इसको एक मेडिकल सेंटर के रूप में बना दिया गया था। India में एकमात्र अपने टाइप का है ये, ज़बरदस्त है, ठीक है। तो आप मुझे ये बताओ कि क्या गेमिंग से एक्चुअल में आपको लगता है बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है बच्चों को, आ, उनकी एकेडमी पे या उनकी साइकोलॉजी पे, आ, क्योंकि बच्चे आउटडोर एक्टिविटी नहीं करते हैं, बाहर खेलने नहीं जाते हैं, उनकी हेल्थ के ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट होता है क्या? क्या बच्चों के पेरेंट्स के बीच में रिलेशनशिप भी खराब होते हैं? जितनी भी डायमेंशन हम ओपन कर सकते हो ना, इसके बारे में मुझे ज़रूर बताना। मैं जानना चाहता हूँ कि यंग जो लोग हैं वो इसके बारे में क्या सोचते हैं, और आप भी बहुत सारे लोग गेम खेलते होंगे, क्या गेम खेलना इतना बुरी बात है?
क्या इसको पूरी तरह से बैन कर देना चाहिए या फिर इसको मॉडरेशन में यूज़ करना चाहिए, रेगुलेट कर सकते हैं हम लोग, जैसे चाइना ने भी रेगुलेट किया है, चाइना ने कंडीशन लगा दिया कि एक हफ्ते में आप सिर्फ तीन घंटे के लिए ही गेम खेल सकते हो, उसकी भी कुछ और अठारह साल से अगर आपकी उम्र कम है। क्या इसी तरह के कानून India में भी आना चाहिए? एक्चुअली केरला में इसको लेके कानून आया भी था, लेकिन केरला हाई कोर्ट ने उसको रिजेक्ट कर दिया है ना, उन्होंने कहा कि नहीं नहीं ये सब नहीं है, वो एक अलग मुद्दा रहेगा। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने भी जो है गेमिंग डिसऑर्डर को एक मेंटल हेल्थ कंडीशन मानता है दो हज़ार अठारह के बाद से। कोविड के बाद में थोड़ा सा ज़्यादा ये प्रेवलेंट हुआ है, डेफिनेटली स्कूल बंद हो गए हैं, आउटडोर एक्टिविटी बंद हो गई हैं, है ना, वो सारी चीज़ें हैं। दो हज़ार तेईस में India में जो गेमिंग इंडस्ट्री है वो भैया पंद्रह हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए की होने वाली है, तो बहुत बड़ा एक, एक मार्केट पोटेंशियल भी है इसके अंदर। अपार्ट फ्रॉम दोज थिंग्स, जो इंडिविजुअल के ऊपर इंपैक्ट पड़ता है उसके ऊपर आप अपना ओपिनियन मुझे ज़रूर बताना। एग्जाम में डेफिनेटली क्वेश्चन तो आ ही सकता है, वो तो एक अलग मैटर रहेगा ही। आप बताना मुझे अपने, अपने एक्सपीरियंस से। आप नहीं खेलते होंगे तो आपके पास, आपके पास भाई बहन खेलते होंगे, आपके फ्रेंड्स खेलते होंगे, आप भी खुद खेलते होंगे, कितना लिमिट में आप खेलते हो, तो थोड़ा सा पर्सनल आप मुझे अपने पॉइंट ऑफ व्यू बता सकते हो, ठीक है। अगली न्यूज आते होते हैं एनआईए से। NIA searches premises of the cross LoC trader. देखिए ये हमारे लिए कोई टॉपिक खास इंपॉर्टेंट नहीं है। जम्मू एंड कश्मीर में कुछ लोग के ऊपर शक था एनआईए को, उनको उनके प्रीमाइसिस को सर्च किया गया है, डॉक्यूमेंट वगैरह को कैप्चर कर लिया गया है, वो एक अलग मैटर है। लेकिन एनआईए इतना ज़्यादा न्यूज़ में रहता है। एनआईए है क्या? एनआईए है हमारी नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, ठीक है। क्योंकि जीएस पेपर थ्री में आपको इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के बारे में पढ़ना रहता है, तो that is why you should know about the NIA, CBI, RAW and all that, बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन हमारे कंट्री में। खैर एनआईए क्या है? एक counter terrorism law enforcement agency है, याद रखना, काउंटर टेररिज्म, ठीक है। इसको दो हज़ार आठ में जब मुंबई टेरर अटैक हुआ था उसके बाद इसको क्रिएट किया गया था, ठीक है। एनआईए की जो इन्वेस्टिगेशन होती है ना, उसके लिए इसको किसी स्टेट की परमिशन की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। अगर कोई केस एनआईए के पास चला गया है तो स्टेट के बिना ही वो उसको इन्वेस्टिगेशन शुरू उसकी कर सकता है। ये एजेंसी किस चीज़ को इन्वेस्टिगेट करती है? जो टेरर ऑफेंस होते हैं, या फिर India के अगेंस्ट में आप वॉर वेज कर देते हो ना, डिक्लेयर कर देते हो उस केस में, या न्यूक्लियर फैसिलिटी वगैरह पे आप अटैक करने की कोशिश करते हो, सारे केस में एनआईए इन्वेस्टिगेशन कर सकता है। एनआईए इस समय India की सबसे सोफिस्टिकेटेड और एडवांस एक इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है जो पूरी तरह से ग्लोबल स्टैंडर्ड को फॉलो करती है। एनआईए के आ, मेरे मेरे एक दूर के फ्रेंड हैं, वो एनआईए में काम करते हैं और वो फोरेंसिक डिपार्टमेंट में हैं। उनकी ट्रेनिंग वगैरह सब यूएसए में होती है, इसराइल में होती है और रशिया में होती है। मतलब एकदम हाईली ग्लोबल स्टैंडर्ड को फॉलो करते हैं, तो इसीलिए इनका रिजल्ट भी बहुत अच्छा आता है। एनआईए की इन्वेस्टिगेशन मोस्टली सक्सेसफुल होती है, है ना। चलिए, एनआईए फंक्शन किसके अंदर काम करता है? मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर में काम करता है। इसको हेड कौन करते हैं? डीजी होते हैं, जो एक आईपीएस ऑफिसर होते हैं। देखो कितनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अगर आप अच्छे से मेहनत करते हो, आपकी यंग एज है और आईपीएस ऑफिसर बन जाते हो, एकदम अच्छा अगर आप काम करते हो, तो आपको एनआईए का डीजी भी बनाया जा सकता है, हेड बनाया जा सकता है। It's a very very you know ग्रेट अपॉर्चुनिटी। NIA अमेंडमेंट किया गया 2019 में, जिसमें इसका स्कोप हम लोगों ने थोड़ा सा इंक्रीज कर दिया। अब NIA टेररिज्म, टेररिस्ट वाले केस को तो इन्वेस्टिगेशन कर ही करेगा ही, लेकिन ह्यूमन ट्रैफिकिंग वाले केस को भी कर सकता है। काउंटरफीटिंग एजेंसी मतलब जो नकली नोट होते हैं, करेंसी जो नकली नोट होते हैं उसके, उसको भी करेगा। Sale of manufacture of the prohibited arms, है ना, हथियार वगैरह की जो तस्करी वगैरह होती है उसको भी करेगा। एक्सप्लोजिव सब्सटेंसेस वगैरह, आरडीएक्स वगैरह अगर आप करते हो इंपोर्ट एक्सपोर्ट, उसको भी करेगा। और साइबर टेररिज्म को भी इन्वेस्टिगेशन करता है। तो अब इसके स्कोप को थोड़ा सा हम लोगों ने और बढ़ा दिया है। इसी अमेंडमेंट में हम लोगों ने स्कोप ये भी बढ़ा दिया कि NIA सिर्फ और सिर्फ कंट्री के अंदर ही नहीं, लेकिन आउटसाइड इंडियन टेरिटरी उन केसेस को भी इन्वेस्टिगेशन कर सकता है। Are you getting this point? और इस नए अमेंडमेंट के तहत हम लोग स्पेशल कोर्ट डेजिग्नेट कर सकते हैं फॉर द स्पेशल केसेस। तो जो हमारे सब्सिडरी कोर्ट होते हैं हाई कोर्ट की सुपरविजन में स्पेशल कोर्ट हम लोग डिक्लेयर कर सकते हैं ताकि जल्दी से फैसला आ जाए। और इसलिए NIA के मोस्टली केसेस का जल्दी से फैसला आ भी जाता है, तो इतनी सोफिस्टिकेटेड एजेंसी है, राइट। चलिए आज का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन तो बहुत सारे बन सकते थे जिस तरह के टॉपिक हैं आज, आ, लेकिन कुछ तीन हमें आपके लिए लेके आया हूं। पहला क्वेश्चन आप देख सकते हो, in the backdrop of COVID nineteen and the rising conflict in society, discuss how education can play its role to restore the peace. वो मतलब ये सीधा सीधा आपको ये पूछ रहा है कि कोविड नाइन्टीन के समय में सोसाइटी में, इवन कोविड नाइन्टीन से पहले भी जो सिचुएशन है सोसाइटी में, जो खराब चीजें हो रही हैं, तो एजुकेशन उसको कैसे रोल प्ले कर सकता है, एजुकेशन से कैसे उन चीज़ों को हम लोग इंप्रूव कर सकते हैं, एजुकेशन कैसे सोसाइटी में पीस और स्टेबिलिटी को इंश्योर कर सकता है। बेसिकली एक्चुअली आपका एसे का टॉपिक भी बन सकता है, लेकिन मैंने यहाँ पे जीएस के पर्सपेक्टिव से डाल दिया, तो आप इसको यहाँ पे देख सकते हो। जीएस पेपर 4 में भी इस तरह का क्वेश्चन पूछा जा सकता है, जीएस पेपर 2 में भी इस तरह का क्वेश्चन पूछा जा सकता है, राइट। चलिए अगला तो मैंने सिर्फ और सिर्फ ऐसे के लिए डाला है, preventing war is the work of politicians, establishing peace is the work of educationist. ठीक है, थोड़ा सा फिलोसॉफिकल है तो इस तरह के ऐसे आपके आते ही हैं, वो आपको एक सिंपल सा कोट, एक सिंपल सी स्टेटमेंट देते हैं, उसके बेसिस पे आपको आंसर लिखना रहता है। ठीक है, जितना आपका जो कोट होता है एग्जाम में, जो स्टेटमेंट होती है ऐसे में या जो कोटेशन होती है, जितनी वो बड़ी होती है उतना ही आपके ऐसे का स्कोप छोटा हो जाता है, जितनी ही वो कोट छोटा होता है उतना ही आपका ऐसे का स्कोप बड़ा हो जाता है। तो इसका स्टेटमेंट बड़ा है इसलिए आपके पास बहुत ज़्यादा डायमेंशंस नहीं है, लेकिन जितनी डायमेंशन है कम से कम आप उसके अंदर ये ऐसे को लिख सकते हो। यहाँ पे आप अरे इसके ऊपर पूरा बुक लिख सकते हो यार, मतलब, लेकिन हम तो सिर्फ आपको बोलेंगे कि 1000 वर्ड्स तो कम से कम लिखो ऐसे के लिए, समय लो, अरे 500 वर्ड लिखो, कुछ ना कुछ तो लिखो। अगला कहता है food is the best vaccine amongst chaos. बिल्कुल बहुत बढ़िया एक ऐसे का टॉपिक आपके लिए यहाँ से बन सकता है। ठीक है, इसका जितना हो सके आप आंसर लिखने की कोशिश करना, सबमिट करवा सकते हो। क्या कहता है, कह रहा है कि peace at the heart of education.
क्या कह रहा है? Peace at the heart of education, मतलब जो शांति है, जो, जो एजुकेशन होती है हमारी, जो शिक्षा होती है, उसके बिल्कुल कोर में होती है। अच्छी एजुकेशन इंश्योर करती है कि सोसाइटी में पीस रहे, स्टेबिलिटी रहे। देखिए 2 अक्टूबर को परसों यानी कि जो गांधी जी का जयंती थी, लाल बहादुर शास्त्री की जयंती थी, खैर गांधी जी के नाम पे हम लोग international day of non violence मनाते हैं, ठीक है। कोविड के समय में क्या हुआ? कोविड के समय में सिचुएशन थोड़ी सी सोसाइटी में खराब हुई है। कुछ कुछ जो नई न्यू फोर्स ऑफ डिवीजन, जैसे लोगों के बीच में, अ, डिसेबिलिटी बढ़ी है, है ना, इनकम, अ, इनकम जो डिस्ट्रीब्यूशन था वो और ज़्यादा अनइवन हो गया है, माइग्रेशन वाली प्रॉब्लम हम लोगों ने यहाँ पे देखी, रिच और पुअर के बीच में जो गैप है और ज़्यादा बढ़ गया है, हेल्थ सेक्टर में जो पुअर लोग हैं वो ज़्यादा इंपैक्ट हुए हैं, रिच लोग कम इंपैक्ट हुए हैं, एजुकेशन के लेवल पे देखो जो पुअर चिल्ड्रन हैं वो ज़्यादा नेगेटिवली इंपैक्ट हुए हैं। तो कोविड नाइन्टीन जो जो चीज़ें सोसाइटी में पहले से चल रही थी ना, नेगेटिव चीज़ें, कोविड के समय में वो और ज़्यादा एक्सकलेट हो गई हैं। हेट स्पीच बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गया है, फेक न्यूज़ बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो गया है, fear of other, fear of एक अदर की यहाँ पे फीलिंग आने लगी है। जैसे हिंदू मुस्लिम, अ, रा-, अ, के, के बीच में क्राइसिस की बात करो, मैन वीमेन के बार, के बीच की क्राइसिस की बात करो, रिच और पुअर के बीच की बात करो, नॉर्थ इंडिया साउथ इंडिया, जो फियर ऑफ अदर है ना, ये कोविड के समय में ये और ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल हो गया है, ठीक है। तो ये जो इनइक्वालिटी है जो बड़ी है समाज में, जो पहले से थी, कोविड के समय में जो और ज़्यादा बढ़ गई है, इसकी वजह से सोसाइटी में काफ़ी ज़्यादा टेंशन हो गई है और ये सोशल अनरेस्ट को फ्यूल करता है, है ना। राइट्स वगैरह और वायलेंस हो गया, है ना, चोरी चकारी हो गई, अ, वी-, अ, वायलेंस अगेंस्ट वीमेन हो गया, रेप केस हो गए, डोमेस्टिक वायलेंस हो गया, इन चीज़ों को और ज़्यादा बढ़ा दिया है। वर्ल्ड बैंक और यूएन ने मिलकर एक रिपोर्ट निकाली थी जिसका कहा गया था पाथवेज फॉर द पीस। इसने एक रीजन बताया था, इसने कहा था कि जो सोसाइटी में कंफ्लिक्ट होते हैं इसका कारण क्या होता है, एक्सक्लूजन और फीलिंग ऑफ इनजस्टिस। एक्सक्लूजन मतलब जब कि आपको सोसाइटी से बाहर निकाल दिया गया है। जब आपको फीलिंग आने लगती है ना, किसी को जब फीलिंग आने लगती है कि वो तो सोसाइटी का पार्ट ही नहीं है, एक्सक्लूड कर देता है कोई उसको, तो उसके अंदर एंगर आता है, उसके अंदर एक, एक खराब फीलिंग आती है, वायलेंस वाली फीलिंग आती है, है ना। एक उसका सेल्फ कॉन्फिडेंस बिल्कुल जीरो हो जाता है जब उसको आप एक्सक्लूड कर देते हो। और जब आपके साथ इनजस्टिस होता है, जब लोगों के मन में फीलिंग आने लगती है कि उनके साथ इनजस्टिस हो रहा है because they belong to a proper religion, gender और, और some other section of the society, injustice की वजह से उनके दिल में जो है एक, एक डिसलाइक वाली फीलिंग आती है, हेट वाली फीलिंग आती है, जो कहीं ना कहीं वायलेंस के रूप में एक मैनिफेस्ट हो जाती है। अब इन सब का सॉल्यूशन क्या है जो अकॉर्डिंग टू this editorial बताया गया है। सॉल्यूशन इन्होंने बताया है कि एजुकेशन, एक स्किल बेस्ड एजुकेशन और वैल्यू बेस्ड एजुकेशन आपके मन में टॉलरेंस वाली फीलिंग लेके आती है, क्योंकि देखिए जब आपको स्किल मिलेगा तो आपको जॉब्स मिलेंगी, जॉब्स मिलेंगी तो आप ऑक्यूपाइड रहोगे, और जब आप जॉब मिलती है ना आपके पास, आप ऑक्यूपाइड होते हो, तो आप इन चीज़ों के बारे में कम सोचते हो। वैल्यू बेस्ड एजुकेशन आपको सिखाया जाता है कि दूसरे धर्म के जो लोग हैं, दूसरे जेंडर के जो लोग हैं, दूसरे रिलीजन के लोग हैं, वो भी हमारे जैसे हैं। आप उनकी रिस्पेक्ट करते हो, आपके अंदर टॉलरेंस वाली फीलिंग आती है, आप डाइवर्सिटी को एक्सेप्ट करना शुरू कर देते हो। एजुकेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये जो सेंटेंस मैंने आपको लिखा था वो इस एडिटोरियल के अंदर ही दिया हुआ है। Preventing war is the work of politician, establishing peace is the work of educationist. Educationist मतलब जो टीचर लोग हैं, मेरे जैसे हैं, जो और टीचर हैं, बहुत सारे मिलियंस ऑफ टीचर हैं, इनका भी काम होता है कि एक पीसफुल एक मैसेज बच्चों को दें या स्टूडेंट्स को दें, ताकि उसको इनकलकेट करें, फ्यूचर में अपनी ज़िंदगी में अपनाएं और एक पीसफुल सोसाइटी बनाने में कंट्रीब्यूट करें। ठीक है, इंडियन सोसाइटी की अगर बात करो, क्या हम लोग इसको इंडियन सोसाइटी में फॉलो करते हैं? डेफिनेटली करते हैं। India का जो कल्चर है, India का जो रिलीजन है, अलग-अलग कल्चर्स हमारे हैं, रिलीजन है, अलग-अलग फिलोसफी हैं। हमारे यहाँ पे जो फिलोसफी है ना, मोस्टली फिलोसफी वो नॉन वायलेंस को फॉलो करती हैं, टॉलरेंस को फॉलो करती हैं, है ना। India में यही तो खास बात है, हमारी जो सिविलाइजेशन है वो इतने सालों तक सर्वाइव कर रही है, इसका सबसे बड़ा एक रीज़न ये भी है कि हम लोग टॉलरेंस को और नॉन वायलेंस को फॉलो करते हैं। India is not aggressive country at all. कभी हिस्ट्री में कोई रेयर ऐसा ओकेजन रहा होगा जब हम लोगों ने अपनी कंट्री से बाहर जाके किसी को ज़बरदस्ती अटैक किया होगा और उसको एक्सप्लॉइट किया होगा। India is such a peaceful country, tolerant country, and we believe in the non violence. That is the reason that our civilization has been surviving for so long. एक बहुत बहुत ज़बरदस्त चीज़ है ये इंडियन सिविलाइजेशन के बारे में, जिसको पूरी दुनिया मानती है। अब India में जो नई एजुकेशन पॉलिसी 2020 में लाई गई है, उसके अंदर भी बहुत अच्छी अच्छी बातें की गई हैं। इक्वालिटी की बात की है, जस्टिस की बात की है, सोशल कोहेशन की बात की है, वैल्यू बेस्ड और एक्सपेरिमेंटल एजुकेशन की बात करी गई है, क्रिटिकल थिंकिंग के बारे में बात की गई है। क्रिटिकल थिंकिंग का मतलब ये होता है कि किसी को आप अंधभक्त मत हो जाओ, है ना, चीज़ों को क्वेश्चन करो, उनके बारे में क्रिटिकली सोचो। क्रिटिकली मतलब बुराई बुरी तरीके से नहीं, क्रिटिकल मतलब इन डेप्थ सोचो। अगर कोई आपसे बोल रहा है कि इस चीज़ में बिलीव करो, तो आप अंधा होकर बिलीव मत करो, अपने दिमाग का यूज करो उसके बारे में, ठीक है। कोई आर्टिकल आपने पढ़ा, कोई किसी कोई बात आपने बोल दी, उसको सिर्फ इसलिए बिलीव मत करो कि किसी ने कहा है, आपके टीचर ने कहा है, पेरेंट्स ने कहा है, आपके बड़े बुजुर्गों ने कहा है, आपके पॉलिटिशियन ने कहा है, किसी, अरे इसलिए मत बिलीव करो, उसको खुद सोचो, खुद उसके बारे में रिसर्च करो, उसके ऊपर अपने अप्लाई करो। अगर आपको वो ठीक लगे तो फॉलो करो, ठीक लगे तो नहीं फॉलो करो। उसे कहा जाता है क्रिटिकल थिंकिंग। महात्मा बुद्ध भी ऐसा कहते हैं। महात्मा बुद्ध ये कहते हैं कि आप मुझे फॉलो मत करो, आप किसी चीज को इसलिए फॉलो मत करो क्योंकि महात्मा बुद्ध ने कहा है, वो खुद ये कह रहे हैं। पहले आप उसके ऊपर अप्लाई करो अपने आप को, अगर आपको लगे कि वो आपके लिए बेनिफिशियल है, सोसाइटी के लिए बेनिफिशियल है, उसको फॉलो करो, अदरवाइज फॉलो मत करो। महात्मा बुद्ध खुद इतना ज्यादा क्रिटिकली थिंकिंग पे फोकस करते हैं, और भी हमारे बहुत सारी चीजें हैं क्रिटिकल थिंकिंग पे फोकस करते हैं। तो you need to question the things.
ठीक है। कल्चरल एक्सचेंज होता है स्कूल वगैरह में, है ना, अलग-अलग कल्चर से लोग आते हैं, तो ये बहुत अच्छी बात है। Teaching in the regional language के बारे में बात की गई है न्यू एजुकेशन पॉलिसी में, है ना, और एजुकेशन फॉर ऑल इसके बारे में बात की गई है न्यू एजुकेशन पॉलिसी में। तो ये क्या कह, ये क्या, ये क्या दिखाता है? यही दिखाता है कि जो India की एजुकेशन पॉलिसी है वो बहुत सही लेवल पे है। अगर हम न्यू एजुकेशन पॉलिसी को प्रॉपर तरीके से इंप्लीमेंट करेंगे तो एक बहुत बढ़िया माहौल हम यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। वे फॉरवर्ड क्या कहता है? वे फॉरवर्ड यही कहता है कि India को जो है ग्लोबल बेस्ट प्रैक्टिस को फॉलो करना चाहिए, यूनेस्को, अ, जो गाइडलाइंस देती हैं उनको फॉलो करना चाहिए, जैसे global, global citizenship, education and intellectual dialogue. भैया बातचीत करिए, डिबेट करिए, अ, अपने विचारों को व्यक्त कीजिए, एक दूसरे के साथ एक्सचेंज कीजिए, जिससे आप लोग एनरिच होते हो, है ना। पीसफुल सोसाइटी वो होती है जो डाइवर्सिटी को और डिफरेंसेस को एक्सेप्ट करती हैं, उनको एम्ब्रेस करती हैं। तो diversity is very very good thing to survive, है ना। डाइवर्सिटी से आप दूसरे के विचारों को टॉलरेट करने की शक्ति आती है। अगर डाइवर्सिटी नहीं है तो आपको दूसरे के विचार को एक्सेप्ट करने में बहुत प्रॉब्लम आ जाती है, है ना। मीडिया को प्रमोट कीजिए, लिटर मतलब इंफॉर्मेशन लिटरेसी को प्रमोट कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक एक बढ़िया इंफॉर्मेशन जानी चाहिए, अच्छी इंफॉर्मेशन जाइए, जानी चाहिए rather than the fake news. Sports भी पीसफुलनेस में बहुत ज़्यादा, अ, जो है एक रोल प्ले कर सकता है, है ना। We also need to recognise the and improve the opportunities for the disadvantage group. Disadvantage group जैसे माइनॉरिटी हो गए, वीमेन हो गए, अ, जो physically, uh, you know disable differently, uh, enabled लोग हैं, उनके बारे में ये बात कर रहा है। उनको भी हम लोगों को रिकग्नाइज करने की जरूरत है, उनको भी अपॉर्चुनिटी देने की जरूरत है, है ना। स्कूल एक बहुत अच्छा माहौल क्रिएट करते हैं जहाँ पे बच्चे जाते हैं, सीखते हैं एक दूसरे से, और एक नॉन वायलेंट स्पेस होता है। स्कूल में तो वायलेंस नहीं होता है, तो स्कूल को यार जल्दी से जल्दी खोलना चाहिए सरकार को, आ, क्योंकि इसकी वजह से बच्चों को भी काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो रहा है, है ना। तो पोटेंशियल बहुत ज़्यादा एजुकेशन सिस्टम में, है ना। अगर पीसफुल सोसाइटी बनानी है तो अपने एजुकेशन सेक्टर को एक आपको अच्छे तरीके से उसकी एक बिल्डअप करना पड़ेगा। तो बहुत शानदार, मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगा। जीएस पेपर 4 में आपकी Essay के लिए काम आ सकता है, इवन आपकी पर्सनल डेवलपमेंट के लिए भी इस तरह के आर्टिकल जो है बहुत काम आते हैं। कंसेप्चुअल होते हैं, बहुत ज़्यादा सब्जेक्टिव नेचर के होते हैं, बहुत ज़्यादा स्कोप होता है आ, सोचने का, विचारने का, बातचीत करने का, इसलिए इस तरह के आर्टिकल जो है बहुत शानदार होते हैं। फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन बहुत कम होती है तो दिमाग पे लोड भी नहीं आता है। चलिए अगला कह रहा है, कह रहा है reimagining food system with the lesson from India. Lesson from India मतलब यहाँ पे India की खूब सारी तारीफ की गई है। India की जो सिचुएशन थी नाइनटीन सिक्सटीज़ में, सेवेंटीज़ में, वो सबको पता है। उसके बाद सिक्सटीज़ में जब India ने ग्रीन रेवोल्यूशन को एम्ब्रेस किया, अडॉप्ट किया, India की जो फूड प्रोडक्शन है बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गई, India से हंगर जो है ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया, है ना। तो India एक, एक लाइव एग्जांपल है India और चाइना दुनिया के सामने कि कैसे आप इतना कम स्पैन में चीज़ों को इम्प्रूव कर सकते हो, उसके बारे में ही है। देखिए इस बार सितंबर में क्या हुआ, इस बार जो है एक वर्ल्ड फूड समिट हुआ था यूनाइटेड नेशन के उसमें, जिसमें उन्होंने राइजिंग हंगर के बारे में प्रॉब्लम को डिस्कस किया था। ठीक है, फूड सिस्टम ट्रांसफॉर्मेशन की बात की गई। इन्होंने कहा है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट अगर हम लोगों को अचीव करना है तो उसमें हंगर और फूड सिस्टम ट्रांसफॉर्मेशन बहुत ज़्यादा रोल प्ले कर सकता है। आप क्वेश्चन आज मुझे क्या बताओगे कमेंट सेक्शन में ये बताओगे कि कितने, how many sustainable developments goal are there. ठीक है, सो ऑप्शन दे देता हूँ 16, 17, 18 और 19, बताओ इनमें से कितने हैं। ठीक है, इसमें से 10-12 तो फूड से रिलेटेड ही हैं। तो इसने जो फूड सबमिट किया गया था अभी, उसके अंदर पांच चीज़ों को आइडेंटिफाई किया गया है। कौन कौन सी हैं? Ensure access to the safe and nutritious food, access होनी चाहिए, सस्टेनेबल कंजप्शन होनी चाहिए, मतलब वेस्टेज नहीं होना चाहिए, है ना, और नेचर पॉजिटिव प्रोडक्शन होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप, आप नेचर को नुकसान पहुंचा के प्रोडक्शन कर रहे हो, तो नेचर फ्रेंडली होना चाहिए, है ना। एडवांस्ड इक्विटेबल लिवलीहुड भी होना चाहिए भैया, है ना, सोसाइटी में लिवलीहुड मिले, लोगों को काम धंधा मिले, इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन हो, वो सारी सारी बातें की गई हैं। ऊपर से build resilience to vulnerabilities, shocks and stress, जैसे किसी साल मानसून कम हो जाता है, किसी साल फ्लडिंग आ जाती है, तो आपका फूड स्ट्रक्चर सिस्टम ऐसा होना चाहिए कि वो इस तरह के जो शॉक्स होते हैं उसको एब्जॉर्व कर सके, है ना, रेजिलिएंट होना चाहिए, इतना इतना फ्रजाइल नहीं होना चाहिए। इसके बारे में बात की गई है। ऊपर से इन्होंने India की लॉन्ग जर्नी के बारे में बात की गई है। India में कभी के समय में कितना क्रोनिक फूड शॉर्टेज हुआ करता था, आज India में सरप्लस फूड प्रोडक्शन है। And it's a lesson to all over the world, like African countries, South American countries, Asian countries के लिए लेसन है India, जीता जागता उदाहरण है India. India ने किया कैसे, ये कैसे किया, कुछ चीजें यहां पे बता रखी हैं। लैंड रिफॉर्म्स, पब्लिक इन्वेस्टमेंट किया India ने, सरकारी बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट किया, green revolution and all that, institutional infrastructure, banking sector वगैरह को हम लोगों ने अच्छे से डेवलप किया, न्यू रेगुलेटरी सिस्टम हम लोगों ने बनाया, पब्लिक सपोर्ट मिला, है ना, इंटरवेंशन इन एग्रीकल्चर मार्केट में हम लोगों ने एपीएमसी एक्ट और दुनिया भर की चीज़ें हम लोगों ने यहाँ पे की, ताकि हम लोग एग्रीकल्चर प्राइसेस वगैरह को प्रॉपर तरीके से कर सकें। रिसर्च हम लोगों ने किया, नई नई लेबोरेटरीज वगैरह ओपन की, इंस्टीट्यूशंस डेवलप किए, है ना, ये सारी की सारी चीज़ें India ने की। और लेकिन इतने से ही काम नहीं चला। 1991 और 2015 के बीच में India ने, देखिए पहले हम लोग सिर्फ और सिर्फ फूड प्रोडक्शन के ऊपर फॉलो फोकस करते थे, वीट और राइस, लेकिन 1991 के बाद हम लोगों ने डायरेक्शन थोड़ी सी चेंज करने की कोशिश की। हम लोगों ने हॉर्टिकल्चर पे भी फोकस करना शुरू किया, डेयरी इंडस्ट्री पे फोकस करना शुरू किया, है ना, एनिमल एनिमल हस्बेंड्री और फिशरी सेक्टर पे भी फोकस करना शुरू किया। Nutrition, health, food safety standard और sustainability deployment and the space technology, इन चीज़ों का भी हम लोगों ने यूज़ किया। देखिए जैसे जैसे समय होता गया ना, तो India इस मामले में थोड़ा और एडवांस होता चला गया। फिर बाद में India ने नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 किया। अभी India ने जो है पोषण स्कीम चलाई है, mid day mid day meal scheme चलाई है, है ना, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम India ने चलाया हुआ है। ये सब हम लोगों ने क्यों चलाए हुए हैं? ताकि फूड सिक्योरिटी को हम लोग इंश्योर कर सकें।
गरीब आदमी को भी फूड इजीली प्रोवाइड करवा सकें, है ना। प्रोक्योरमेंट करती है फूड कॉर्पोरेशन ऑफ India, जैसे अभी धान की फसल की कटाई होगी तो बहुत सारा प्रोक्योरमेंट किया जाएगा। बफर स्टॉक हम लोग रखते हैं एडवांस में। कोविड नाइन्टीन के समय में जब पूरी दुनिया में फूड फूड शॉर्टेज चल रहा था, India में किसी भी तरह का कोई भी फूड शॉर्टेज नहीं था, क्योंकि ऑलरेडी हम लोगों के पास कम से कम दो साल के लिए एडवांस में हम बफर स्टॉक रखा हुआ है। पूरी दुनिया के लिए एक लेसन है। लेकिन यहाँ पे कुछ चैलेंजेस भी हैं आने वाले समय में, आने वाले बीस, तीस, पच्चीस, पचास सालों में हमारे सामने चैलेंज है कौन कौन से? Climate change, unsustainable use of land and water resources, कितना ज़्यादा हम लोग वाटर को एक्सप्लोइट करते हैं, तो ये बहुत बड़ी समस्या है। डाइटरी डाइवर्सिटी, हम लोग ज़्यादातर राइस के ऊपर और वीट के ऊपर डिपेंड करते हैं, जहाँ पे अंडर न्यूट्रिशन वाली प्रॉब्लम हो गई है, है ना। अंडर न्यूट्रिशन वाली प्रॉब्लम India में बहुत ज़्यादा आयरनी है। आयरनी इन द सेंस एक, एक तरफ तो हम लोग फूड सरप्लस हैं, दूसरी तरफ हम लोग अंडर न्यूट्रिशन भी है, तो कहीं ना कहीं एक आयरनी है ना, एक, एक, एक पैराडॉक्स है। India को इस पैराडॉक्स को दूर करने की जरूरत है। इसके लिए India ने कुछ सोल्यूशन भी लिए हैं, जैसे पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को हम लोग फोर्टिफाई करेंगे। फोर्टिफाई का मतलब उसके अंदर हम लोग जैसे कुछ अलग से माइक्रो न्यूट्रिएंट्स को ऐड करेंगे राइस वगैरह के अंदर, है ना। पोषण अभियान India ने चलाया है, फूड वेस्टेज को यूज़ लोग आ, हम लोगों ने प्रोग्राम वगैरह चलाए हुए हैं कम करने के लिए। फ्यूचर क्या होगा? फ्यूचर ये होगा, अगर आपको ट्वेंटी थर्टी तक सस्टेनेबल डेवलपमेंट को अचीव करना है तो India वाले मॉडल को फॉलो करना पड़ेगा, उसके अंदर कुछ चेंजेस आपको लाने पड़ेंगे। अलग अलग जो पार्टनर है, अलग अलग स्टेट गवर्नमेंट्स है, सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर दुनिया भर के डिपार्टमेंट हैं, उनके अंदर प्रॉपर तरीके से कोऑपरेशन होना चाहिए। सिटीजन और सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन को भी ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेट करना चाहिए और प्राइवेट सेक्टर को भी पार्टिसिपेट यहाँ पे करने की जरूरत है और ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट करने की जरूरत है, नई नई इनोवेशन करने की जरूरत है, क्योंकि समय चेंज हो रहा है, climate change and all that. तो इनोवेशन करोगे तभी आप कुछ नया चीज़ें यहाँ पे खोज पाओगे, है ना। लास्टिंग सोल्यूशन होना चाहिए सस्टेनेबल एग्रीकल्चर। ऐसा नहीं है कि हम लोग दो चार साल की सोचें, अगले पचास साल की सोच के कम से कम चलना चाहिए। तो नई एग्रीकल्चर प्रैक्टिस को India को फॉलो करना चाहिए, राइट। तो mitigating climate change, ensure healthy, safe, quality and affordable food. Biodiversity को भी मेंटेन करने की जरूरत है। मतलब ये कह रहे हैं कि ऐसा ना हो कि हम लोग सिर्फ राइस और वीट के ऊपर ही फॉलो करें, पर दूसरी फसलों पे भी फोकस करो, राइट। वो सारी की सारी चीज़ें हैं। आप इसके अंदर ऑर्गेनिक फार्मिंग वाला कॉन्सेप्ट भी जोड़ सकते हो कहीं ना कहीं, राइट। उसके अलावा जो स्मॉल और मीडियम स्केल जो प्रोडक्शन होती है, छोटे जो मंझले किसान होते हैं उनके बारे में बात कर रहा है, फैमिली फार्मिंग के बारे में बात कर रहा है, इंडिजिनस जो लोग हैं उनके राइट्स को भी प्रोटेक्ट करने की जरूरत है, किस तरह से वो अपने आप को फ्यूचर में आने वाली चैलेंजेस से टैकल कर सकते हैं उसके बारे में बात कर रखा है, है ना। वीमेन पार्टिसिपेशन भी यहाँ पे रिक्वायरमेंट है और अलग अलग जो फूड चेन है, हमारी वैल्यू चेन है, उसको एक तरह से रोबस्ट करने की ज़रूरत है। तो ये एक अच्छा है, कॉन्सेप्चुअल है, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे मेंशन की गई हैं, तो आप इसके थ्रू अपना Essay और वगैरह लिख सकते हो, ठीक है। उसके अलावा कुछ एडिशनल रीडिंग यहाँ पे दे रखी है, आप जाके इसको भी देख सकते हो। ज़्यादा टॉपिक नहीं है, थोड़े से ही टॉपिक है। चलिए, this is all for the day, thank you very much, all the best and जय हिंद।